हेलो एंड welcome, मैं रंजीत आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल GYANDAYINI एजुकेशनल ट्रस्ट पर। देखिए, हम यहां पर देख रहे थे 1000 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला, जिसके अंतर्गत आज का यह 12वां पार्ट होगा। इसमें शामिल होंगे 331 से लेकर 360 तक के क्वेश्चंस। प्रत्येक दिन हम 30 क्वेश्चंस की एक सीरीज को सॉल्व करते हैं, उसमें देखते हैं, उसकी व्याख्या को समझते हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए हमारे साथ। देखिए, आज जो हमने इसमें शामिल किया हुआ है, इसमें जन आंदोलन, किसान आंदोलन एवं आदिवासी आंदोलनों को, जो जनजातीय विद्रोह थे उनको शामिल किया गया है अठारह सौ सत्तावन के बाद के और पहले के भी। तो आज का जो हमारा सेशन है, आज का ये लेक्चर है, इसको ना सिर्फ क्वेश्चन आंसर सीरीज़ तक लेते हुए बल्कि इसमें मैंने और भी कुछ शामिल किया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। अंत में मैंने दो एनेक्सर के साथ एनेक्सर को यहाँ पे अटैच किया हुआ है, जिसमें एक में किसान और नागरिक विद्रोह है, दूसरे में प्रमुख जनजातीय विद्रोह है, उनके वर्ष हैं, प्रभावित क्षेत्र हैं, उनके नेतृत्वकर्ता के नाम हैं। तो हमारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के बाद, क्वेश्चन को देखने के बाद, अगर इनको आप देख लेते हैं, इनका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, इनका पीडीएफ आप डाउनलोड कर लेते हैं, तो इस टॉपिक से आपको कोई क्वेश्चन कभी नहीं प्रॉब्लम में आने वाला है, प्रॉब्लम नहीं दे सकता है आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा हम विद्रोह के बारे में समझ लेते हैं कि ये विद्रोह क्या थे। देखिए, जो अठारह सौ सत्तावन से पहले और बाद के विद्रोह हुए उनको हम तीन भागों में बांट कर देख सकते हैं। ठीक है, जन विद्रोह अर्थात जो सिविलियन ने किया था, सिंपल लोगों ने किया था, उसके अंतर्गत किसान विद्रोह भी आ जाएंगे। ठीक है, सॉरी जन विद्रोह, और दूसरा हो सकता है, दूसरा है इसकी कैटेगरी किसान विद्रोह, और तीसरा है जनजातीय या आदिवासी विद्रोह। तो इन सब के जो कारण थे कमोबेश एक ही थे। सब अंग्रेजों से त्रस्त हो रहे थे, धीरे धीरे सबके अंदर उबाल आ रहा था, सबको परेशानियां हो रही थी, और सबके कारण कुछ कुछ अपने अलग अलग थे और कुछ कॉमन कारण भी थे। जैसे जन विद्रोह के हम कारणों की बात करें तो हम देख सकते हैं कि जो भू राजस्व व्यवस्था थी वो एक प्रमुख कारण था। जो ज़मीन का टैक्स था, कृषि युक्त कृषि वाली ज़मीन का और अन्य प्रकार के करों को बढ़ा दिया गया था। किसानों को उनकी भूमि से बेदखल कर दिया गया था। ठीक है, जनजातियों की भूमि पर अतिक्रमण कर दिए गए, कुछ मूलभूत और नवीन सुधार करने के पक्ष में थे अंग्रेज लोग। और जो जनजातियां थीं उनको उनकी जमीन, उनका जो प्रमुख संसाधन था वन था, उनकी भूमि थी, उनसे उनको बेदखल किया गया। वनों में उतने दखल पर प्रतिबंध लगा दिया गया। उनके क्षेत्र में बाहरी लोग आने जाने लगे। उनकी प्रथाओं में अंग्रेजों ने हस्तक्षेप कर दिया। साहूकार और लोग वन उत्पाद के चक्कर में लकड़ी काट, लकड़ियों के लिए उनके क्षेत्रों में आवाजाही करने लगे। और जो यहाँ पे दस्तकार वर्ग था, अन्य सामान्य नागरिक थे, क्योंकि ब्रिटेन से जो सामान आते थे मशीनों से बने हुए होते थे, इसलिए वो सस्ते होते थे। और यहाँ पे जो दस्तकार थे, शिल्पकार थे, उनकी जीवन शैली काफ़ी प्रभावित हो चुकी थी, उनका अपना बिजनेस चौपट हो रहा था। तो ये सब तमाम कारण थे जिसकी वजह से लोगों ने विद्रोह किया, आदिवासी हों चाहे सामान्य हों चाहे किसान लोग हों। किसान लोगों की से इतना ज़्यादा भू राजस्व लिया जाता था कि वे बेचारे उतनी उपज ही नहीं कर पाते थे। फिर उनको कर देने के लिए बिचौलिए जो थे, साहूकार मध्यम वर्ग, वो लोग उनको उधार का पैसा देते थे साहूकारी पर, ब्याज पर पैसा, और ब्याज इतना ज़्यादा होता था कि उसको कभी नहीं चुका पाते थे और वो लोग बंधुआ मजदूर बन जाते थे। तो इससे भी रोष व्याप्त हुआ। जो यहाँ की रियासतें थी, छोटे-छोटे राज्य बने हुए थे, उन लोगों में असंतोष होने का कारण क्या था? उन लोगों को भी, उन लोगों से भी कंपनी के प्रकार के कर वसूलती थी, उन पे कर का बोझ लगाती थी और उनके राज्य में रेजिडेंट को स्थापित कर दिया गया था। प्रत्येक जो राज दरबार उसमें एक इंग्लिश रेजिडेंट होता था जो कि उनके नियमित कार्यों की, कौन किस पद पे आसीन होगा, कहाँ से कितना टैक्स लेना है, इन सब पे बहुत दखलंदाजी करता था। और कंपनी के कर से वो लोग भी प्रभावित हो गए, बहुत ही दुष्प्रभावित हो रहे थे, इसकी वजह से उन लोगों ने विद्रोह किया। तो आइए अब हम अपने क्वेश्चंस को देखना प्रारंभ करते हैं और देखते हैं कि किस किस तरह के क्वेश्चंस आज हैं। तो आज का जो सेशन है बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो I think कि आप बने रहिएगा साथ में, अंत तक हम देखेंगे और हमारी व्याख्या को जरूर सुनने का प्रयास कीजिएगा। देखिए, पंजाब के कूका आंदोलन का प्रवर्तक कौन था? काफ़ी इजी क्वेश्चन है, आपने इसको बहुत बार सुना हुआ है। तो एक पेन और कॉपी ले लीजिए, इसमें कुछ चीज़ें मैं बताऊंगा जो आपको नोट करने लायक भी होगी। पंजाब के कूका आंदोलन का प्रवर्तक अर्थात उसको स्टार्ट किसने किया था? देखिए, इसको स्टार्ट करने में दो लोगों का नाम आता है, एक भगत जवाहरमल और दूसरा गुरु राम सिंह। ठीक है, गुरु राम सिंह या बाबा राम सिंह कूका भी इनको कहते हैं, और भगत जवाहरमल पंजाब में हुआ था। यहाँ से क्वेश्चन याद कि कूका आंदोलन का क्षेत्र क्या था? पंजाब था। स्टार्ट करते करने वाले भगत जवाहरमल और बाबा राम सिंह दो लोग हो गए। ये हुआ कब था? 1840 में हुआ था। चलिए अब आपका ऑप्शन सी यहाँ पे राइट हो जाता है। अब 332 अर्थात दो नंबर क्वेश्चन देखते हैं, पागल पंथ की स्थापना किसने की? देखिए, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए पागलपंथ की स्थापना किसने की, अगर पागलपंथी आंदोलन का नेतृत्वकर्ता कौन था, इसका लीडर, सुप्रीम लीडर कौन था, तो यहाँ दोनों के उत्तर अलग-अलग हो जाएंगे। जब भी सुप्रीम लीडर की बात पूछी जाएगी तो आप टीपू को बताएंगे, टीपू मीर को। और पागलपंथ के संस्थापक कौन थे? टीपू मीर के पिता करम शाह। ठीक है, ये जो आंदोलन था अर्थात इसका जो उत्तर हो जाएगा सी हो जाएगा। ये आंदोलन कब हुआ था? 1813 में था। जमींदारों के विरुद्ध एक आंदोलन था जो उत्तर पूर्व भारत में व्याप्त था। ठीक है, उत्तर पूर्व भारत में यह आंदोलन पागलपंथ या पागलपंथी आंदोलन व्याप्त था। करम शाह संस्थापक और प्रमुख नेतृत्वकर्ता टीपू मीर, टीपू को कह सकते हैं आप। फराजी विद्रोह का नेतृत्व किसने किया?
फराजी विद्रोह विद्रोह कब हुआ था? फराजी विद्रोह जो हुआ था 1820 में हुआ था। इसका नेतृत्व तो दादू मियाँ ने किया था। ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, दादू मियाँ। ठीक है, चलिए चलिए कमेंट में बताने का प्रयास कीजिएगा कि जो फराजी नेतृत्व था या फराजी विद्रोह था ये किस क्षेत्र में हुआ था। बेलू थम्पी के आंदोलन का संबंध कहाँ से है? बेलू थम्पी के आंदोलन का संबंध कहाँ से है? देखिए इसके बारे में एक छोटी सी बात पहले जान लीजिए। बेलू थम्पी का विद्रोह कब हुआ था? 1808 में, 1808 में केरला में हुआ था। ठीक है, जो उस समय केरल का क्षेत्र है त्रावणकोर, वहाँ का शासक था। कंपनी द्वारा आरोपित सब्सिडी अर्थात जो टैक्स था वो चुकाने में असमर्थ हो गया था, टैक्स बहुत ज़्यादा बाकी हो गया था, उसने देने से मना कर दिया। और दूसरा यह कारण था कि जो मैंने अभी पहले बताया कि उसकी रियासत में, उसके दरबार में अंग्रेजों द्वारा एक रेजिडेंट नियुक्त कर दिया गया था। रेजिडेंट बहुत ही ज़्यादा हस्तक्षेप करने लग गया था, जिसकी वजह से वहाँ वहाँ का जो प्रधानमंत्री था अर्थात दीवान कहते थे, उसका नाम था वेलू थम्पी या वेला टम्पी, कई बार लिखा होगा। उन्होंने कुंडारा, एक कुंडारा एक जगह है, वहाँ पर एक सभा आमंत्रित किया और उसको संबोधित किया और लोगों से कहा कि अब हथियार उठा लो, वो समय आ गया है कि हमको लड़ जाना चाहिए। ठीक है, उन्होंने फ्रांस और अमेरिका से भी हेल्प मांगी, आसपास के जो रजवाड़े थे उनसे हेल्प मांगी, किसी ने उनकी हेल्प नहीं करी। अंत में वेला थम्पी मारा गया। ठीक है, वेलू थम्पी को मार दिया गया और ये विद्रोह का दमन अंग्रेजों के द्वारा कर दिया गया। तो यहाँ से दो तीन क्वेश्चन आपके लिए बन जाते हैं। बेलू थम्पी कहाँ का दीवान था? केरल का दीवान था। ठीक है, देखिए एक और आता है असम का दीवान मनीराम दत्त, तो वो एक अलग चीज़ है, बिल्कुल अभी हम यहाँ चर्चा कर रहे हैं। वेलू थम्पी का संबंध असम थे, असम से था। ये विद्रोह कब हुआ था? 1808 से 1809 के बीच में हुआ था। कुंडारा घोषणा का संबंध किस विद्रोह से है? तो केरल के विद्रोह से है, वेलू थम्पी के विद्रोह से है। ठीक है, ये सब। पायक विद्रोह हुआ था एक, वो पायक लोग कहाँ से संबंधित थे? ठीक है, पायक कह रहा है कि पायक विद्रोह में पायक लोग कौन थे? पायक विद्रोह में पायक किसको कहा जाता था? देखिए पायक जो होते थे वो पैदल सैनिक होते थे। ठीक है, पायक कौन थे? ऑप्शन बी आपका राइट है, पायक जो पैदल सैनिक होते थे। ये विद्रोह देखिए शुरू ऐसे 1817 में हुआ था, पायक विद्रोह 1817 में हुआ था और जो इसकी स्टार्टिंग थी उसके पीछे पृष्ठभूमि 1803 से स्टार्ट होती है। 1803 में जो खुर्जा के राजा थे, खुर्जा के राजा उड़ीसा पायका पाइका विद्रोह या पायक विद्रोह, पाइक विद्रोह उड़ीसा में हुआ था, 1817 में हुआ था। वहाँ पे जो खुर्जा के राजा थे उनको सिंहासन से हटा दिया गया और जो उनके पैदल सैनिक थे जिनको पाइक या पायक कहते थे वो लोग जॉबलेस हो गए। ठीक है, जॉबलेस हो गए और जॉबलेस होने की वजह से उन्होंने असंतोष व्याप्त हो गया और उन्होंने विद्रोह कर दिया था। इसी को पायक विद्रोह का नाम दिया गया और इस प्रकार पायक जो थे वो पैदल सैनिक थे। सेम इसी प्रकार ये भी जान लीजिए कि इसी प्रकार से जो गडकरी विद्रोह हुआ था 1844 में, गडकरी विद्रोह महाराष्ट्र में हुआ था।
1844 में बिल्कुल पायक विद्रोह की बात था। गडकरी जो मराठों के अंतर्गत रहते थे, लड़ाकू जातियां थी। गडकरी एक लड़ाकू जाति थी जो मराठों के अंदर एसोसिएटेड थे, उनके अंडर में जॉब करते थे, उनके अंडर में सैनिक रहते थे। और बाद में जब उनको अंग्रेजों ने अपनी सेना को यहाँ डिप्लॉय किया तो गडकरी लोग जॉबलेस हो गए और उन्होंने विद्रोह कर दिया था 1844 में। तो दोनों की पृष्ठभूमि बिल्कुल एक समान है। 336 नंबर क्वेश्चन, रामोसी विद्रोह का क्षेत्र क्या था? तो रामोसी विद्रोह उत्तरी भारत, पश्चिमी भारत, पश्चिमी घाट या फिर पूर्वी घाट, ये है। रामोसी विद्रोह का संबंध कहाँ से? रामोसी विद्रोह के नेता कौन से? चित्तर सिंह। रामोसी विद्रोह का संबंध था चित्तर सिंह से और ये हुआ था 1822 में। 1822 में ये घटना कारित हुई थी रामोसी विद्रोह। इसका क्षेत्र क्या था? पश्चिमी घाट। रामोसी विद्रोह का संबंध किस क्षेत्र से था? पश्चिमी घाट से। चलिए, वहाबी आंदोलन का केंद्र क्या था? वहाबी आंदोलन के बारे में बात कर लेते हैं। इसका जो केंद्र है वो पटना में था। वहाबी आंदोलन का जो केंद्र है पटना में था। भारत में इसके प्रवर्तक का नाम था सैयद अहमद बरेलवी। सैयद अहमद बरेलवी, क्या क्या आप लिखेंगे? सैयद अहमद और बरेलवी, ये देख लीजिए पटना से संबंधित थे ये। और बाद में इसका जो केंद्र बन गया था पश्चिमोत्तर भारत बन गया था, ठीक है। 1822 में हुआ ये कि ये विद्रोह था, सॉरी 1816 में हुआ था शायद, 1816 में हुआ था ये विद्रोह। देख लीजिएगा, इसका सन क्लियर नहीं हो पा रहा है मुझे। किस जनजाति ने मानव बलि प्रथा पर रोक लगाने के कारण विद्रोह कर दिया था? देखिए खोंड जनजाति, खोंड जनजाति, ठीक है, खोंड या खोंड जनजाति ने मानव बलि प्रथा पर रोक लगाने के कारण विद्रोह कर दिया था। इनका तात्पर्य कहाँ से था? उड़ीसा से। खोंड विद्रोह का तात्पर्य कहाँ से था? उड़ीसा से, ठीक है। इस जो ये खोंद विद्रोह था इसके नेता का नाम क्या है? चक्र बिसोई। ये भी याद कर लीजिए, चक्र बिसोई खोंद विद्रोह से संबंधित है। चक्र बिसोई उड़ीसा खोंद विद्रोह से संबंधित थे, ठीक है। 1837 से लेकर के 56 तक ये विद्रोह चला था। 1837 से लेकर 56 तक ये विद्रोह चला था। उड़ीसा से संबंधित था खोंद विद्रोह, चक्र बिसोई इसके लीडर थे। और ये हुआ क्यों था? देखिए जो ये खोंद लोग थे, खोंद जनजाति उड़ीसा की, ये लोग करते क्या थे? कहाँ चला गया? चलिए ये क्वेश्चन है। ये लोग करते क्या थे कि मानव बलि का सहारा लेते थे अपने भगवान को प्रसन्न करने के लिए। प्रमुखता उड़ीसा में हल्दी की खेती अभी भी होती है। उड़ीसा की ये लोग हल्दी की खेती और अन्य प्रकार की जो कृषि थी, कृषि उपज को बढ़ाने के लिए मानव बलि देते थे, अपने देवता को प्रसन्न करना चाहते थे। ये इस बात पे अंग्रेजों ने हस्तक्षेप किया, इस प्रथा पर कानूनन रोक लगा दिया, जिससे परेशान होकर, जिससे नाखुश होकर इन लोगों ने विद्रोह कर दिया था। तो चलिए अभी कमेंट में बताइएगा उड़ीसा की किस हल्दी को जीआई टैग दिया गया है।
उड़ीसा की एक हल्दी है और ये जो प्रथा थी हल्दी से संबंधित थी, हल्दी के उत्पादन से संबंधित थी, ठीक है, जो खोंद विद्रोह था। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन आप कमेंट में जाके लिखेंगे। तीन सौ उनतालीस नंबर, गडकरी विद्रोह महाराष्ट्र में इसके नेता कौन थे? बाबाजी अहिरेकर, श्रीकर भंज, भारतमल या नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। मैंने आपको बताया अठारह सौ चौवालीस में ये विद्रोह हुआ था, अठारह सौ चौवालीस में हुआ था, महाराष्ट्र के कोल्हापुर क्षेत्र में हुआ था, ये भी ध्यान कर लीजिए। इसका पृष्ठभूमि मैंने बता ही दिया। मराठों के अंडर में एक जनजाति ऐसे जाति थी जो लड़ाका प्रवृत्ति के हुआ करती थी, मराठों के यहाँ सैनिक नियुक्त थे ये। उस कार्य के बदले इनको टैक्स फ्री ज़मीन मिलती थी जिन पर ये अनाज उगाते थे और खाते थे, इनका अपना जीवन यापन चलता था। अंग्रेजों ने जब अपनी, अपनी सेना, सेना डिप्लॉय कर दिया तो ये लोग जॉबलेस हो गए और विद्रोह कर दिया। तो यहाँ पे है इसके सुप्रीम लीडर का नाम क्या था? तो इसके सुप्रीम लीडर का नाम था बाबाजी अहिरेकर, बाबाजी अहिरेकर। बनारस नरसंहार घटना का संबंध किस विद्रोह से है? बनारस नरसंहार घटना का संबंध गंजाम विद्रोह, अवध का विद्रोह, पॉलीगर विद्रोह या नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो जो बनारस नरसंहार घटना है ये अवध के विद्रोह से संबंधित है। देखिए, अवध का जो चौथा नवाब था उसका नाम था वजीर अली खान। ध्यान से सुनिएगा, उसका नाम क्या था? वजीर अली खान। सत्रह सौ सत्तानबे, सत्रह सौ सत्तानबे में अंग्रेजों ने उसको अपदस्थ कर दिया, उसको पद से हटा करके उसके चाचा सादत अली खान सेकंड को गद्दी पर बैठा दिया, क्योंकि अंग्रेजों से उसका मतभेद चलता था वजीर अली खान को। वजीर अली खान को सरकार ने बनारस भेज दिया, अपना एक पेंशनर बना दिया, ठीक है। और जनवरी 1799 में वो बिल्कुल ही अप्रसन्न था, थोड़ा उग्र किस्म का व्यक्ति था वजीर अली खान। बनारस में वो रहता था, उसके साथ उसके बॉडीगार्ड्स भी रहते थे। तो उसने जनवरी 1799 में, याद रखिएगा जनवरी, जब ये घटना जब की है जनवरी 1799 बनारस नरसंहार हुआ था, उसने British resident Frederick Cherry, Frederick Cherry को मार दिया और बनारस के मजिस्ट्रेट पर फिर हमला कर दिया। उसके जो बॉडीगार्ड्स थे वजीर अली खान के, उन लोगों ने दो तीन अंग्रेजों को मार दिया। तो ये घटना कही गई बनारस नरसंहार, जो जनवरी 1799 में घटी। वजीर अली खान ने इसका सूत्रपात किया था, अवध का चौथा नवाब था, इसलिए ये ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा, अवध के विद्रोह से संबंधित है। सिद्धू एवं कानू का संबंध किस विद्रोह से? बहुत ईजी क्वेश्चन है, आप इसको कमेंट में लिखने का प्रयास करेंगे, छोड़ देते हैं हम, ठीक है। 342 नंबर क्वेश्चन है, अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से तुरंत पूर्व कौन सा विद्रोह हुआ था? अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से तुरंत पूर्व कौन सा विद्रोह हुआ था? संथाल विद्रोह हुआ था 1855 और 56 के मध्य, ठीक है। तो सत्तावन में विद्रोह हुआ था, अठारह छप्पन सत्तावन, अट्ठा-, पचपन छप्पन संथाल विद्रोह, ऑप्शन ए। चलिए, कौन सा सुमेलित नहीं है? ठीक है, कौन सा सही सुमेल नहीं है? अहोम विद्रोह के नेता, खासी विद्रोह के गोमधर कुंवर, खासी विद्रोह के नेता तीरथ सिंह, रंपा विद्रोह मोतीलाल तेजावत और कोल विद्रोह बुद्धो भगत। तो इसमें से कौन सा सही नहीं है? देखिए, अहोम विद्रोह गोमधर कुंवर सही है, खासी विद्रोह तीरथ सिंह सही है, ठीक है, खासी विद्रोह तीरथ सिंह सही है और रंपा विद्रोह मोतीलाल तेजावत से संबंधित नहीं है, बल्कि अल्लूरी सीताराम राजू। क्या लिखेंगे आप? अल्लूरी सीताराम राजू, अल्लूरी सीताराम राजू से संबंधित है रंपा विद्रोह और कोल विद्रोह बुद्धो भगत बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार ऑप्शन सी आपका राइट नहीं है, अर्थात वही सही उत्तर है आपका। असत्य कथन की पहचान करें। नागा आंदोलन मणिपुर में जदुनांग के नेतृत्व में हुआ था। देखिए, एक कन्फ्यूजन हो सकता है आपको, नागा आंदोलन है मणिपुर में हुआ, बिल्कुल सही, जदुनांग के नेतृत्व में हुआ। एक आपने सुना है रानी गैडिनलियू, उनके भाई थे ये, ठीक है, जदोनांग जो थे रानी गैडिनलियू के भाई थे और ये महात्मा गांधी के विचारों से बहुत ही अधिक प्रभावित थे, इसको ध्यान दीजिएगा। खासी विद्रोह एक सड़क निर्माण के विरोध में हुआ था, तो यहाँ पर यह बात भी सही है, खासी विद्रोह एक सड़क के निर्माण के विरोध में हुआ। देखिए वो सड़क क्या थी, गारो, खासी, जैंतिया, ये तीन लाइन से ऐसे पहाड़ियाँ हैं, ठीक है, पश्चिम से लेकर पूर्व तक इस पहाड़ियों का क्रम है। और अंग्रेजों ने ब्रह्मपुत्र नदी घाटी पर जब उनका, उन्होंने 1824 में अधिकार कर लिया था, 1824 में ब्रह्मपुत्र नदी घाटी पर अधिकार कर लिया, तो इस क्षेत्र को सिलाहट से जोड़ने के लिए एक सड़क बनाना चाहते थे। ब्रह्मपुत्र नदी घाटी को सिलाहट से जोड़ने के लिए एक सड़क बनाना चाहते थे, जिसके क्षेत्र में ये खासी की पहाड़ियाँ उनका और जहाँ पे आदिवासी लोग, खासी लोग बसे थे, उनका क्षेत्र आता था, उनके बीच से सड़क निकल रही थी, जिसकी वजह से उन्होंने विरोध कर दिया था। तो असत्य कथन इसमें से ना एक है ना तो दो है, अर्थात डी आपका सही हो जाएगा। भील विद्रोह के किस नेता ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया था? ठीक है, देखिए वैसे तो जिस इसमें जो लोग लिखे हैं उसमें एक आध छोड़ करके भील विद्रोह के नेता सभी हैं। देखिए जैसे कि हो गया सेवाराम, भागोजी, काजल सिंह आदि आदि ये लोग हैं। तो यहाँ पे हिरिया भी हैं। यहाँ पे जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया वो नेता लोग थे। ऑप्शन बी का जो पेयर है वो सही है, भागोजी और काजल सिंह ने भील विद्रोह के नेता थे, इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग भी लिया था। तीन सौ छियालीस खैरवार आदिवासी आंदोलन कब हुआ था? तो खैरवार आदिवासी आंदोलन कब हुआ था? खैरवार आदिवासी आंदोलन अठारह सौ चौहत्तर, अठारह सौ साठ, अठारह सौ पैंसठ और अठारह सौ सत्तर। तो ये अठारह सौ चौहत्तर में हुआ था। खैरवार का क्षेत्र क्या था? झारखंड।
झारखंड। झारखंड आदिवासियों का काफ़ी काफ़ी आदिवासी जनजातियाँ वहाँ रहती थी, इसलिए वहाँ पर कई प्रकार के विद्रोह हुए थे। तीन सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, वर्ष उन्नीस सौ इक्कीस में मोपला विद्रोह का आरंभ कहाँ हुआ था? मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? तो मोपला विद्रोह स्पष्ट है, केरल में हुआ था, केरल का मोपला विद्रोह, ठीक है। भील क्रांति कहाँ हुई थी? मध्य प्रदेश व महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश व बिहार में, बिहार व बंगाल में, बंगाल व महाराष्ट्र में, दो दो देखना है तो भील क्रांति का सूत्रपात जो था वो हुआ था मध्य प्रदेश व महाराष्ट्र में, ठीक है। झारखंड का उलगुलान विद्रोह कैसे संबंधित है? उलगुलान विद्रोह एक अन्य विद्रोह का नाम है, अर्थात मुंडा विद्रोह का। तो मुंडा विद्रोह या उलगुलान विद्रोह एक ही कह, एक ही कह सकते हैं, तो इसका तात्पर्य है बिरसा मुंडा से संबंध है, बस ऑप्शन डी राइट हो जाएगा आपका। सूची एक को सूची दो से मिला देना है, ठीक है, सूची एक को सूची दो से मिला देना है। इसमें अहोम विद्रोह, कोल विद्रोह, संथाल विद्रोह और मोपला विद्रोह, इनसे संबंधित जो वर्ष हैं, वर्षकाल हैं, उनको मिलाना है आपको। तो देखिए अहोम विद्रोह 1828 में हुआ था, भी पीछे शायद बात हो चुकी है। और कोल विद्रोह नहीं, संथाल विद्रोह जो हुआ था अठारह सौ पचपन छप्पन में हुआ था, अभी मैंने पहले बताया है। तो यहाँ पर देख लीजिए सी का एक कहाँ है, तो सी का एक सिर्फ ए में पाया जा रहा है, ए का दो है और बी का चार। कोल विद्रोह अठारह सौ इकतीस बत्तीस, यहाँ पर प्रिंट नहीं, अठारह सौ इकतीस बत्तीस ये हो गया। अब मोपला विद्रोह 1921 में हुआ था केरल में, ठीक है, मोपला विद्रोह 1921 में केरल में हुआ था। अभी देखिए ये लिखा हुआ 1921 में मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था, ये 1921 मोपला विद्रोह। तो इस प्रकार से ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा, दो चार एक तीन। चलिए तीन सौ इक्यावन नंबर क्वेश्चन, एका आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? देखिए यूपी में, अपने यूपी में एक आंदोलन हुआ था, उसके नेतृत्व करता थे मदारी पासी। मदारी पासी एका आंदोलन के नेतृत्वकर्ता का नाम क्या था, या एका, एका आंदोलन के जो लीडर थे उनका नाम था मदारी पासी। ये कहाँ हुआ था? बाराबंकी और हरदोई के क्षेत्रों में हुआ था, अर्थात यूपी से इसका संबंध है। एक कृषक आंदोलन था, बाराबंकी और हरदोई के किसानों ने इसको अंजाम दिया था। तीन सौ बावन नंबर क्वेश्चन है, सन्यासी विद्रोह के प्रमुख नेता कौन थे? देखिए सन्यासी विद्रोह के प्रमुख नेता कौन थे? सन्यासी विद्रोह के बारे में आप सभी जानते होंगे, कई बार आपसे इसके, इससे संबंधित क्वेश्चंस परीक्षा में बहुत ज़्यादा आए हैं। इसका वर्णन बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ में किया गया है, ठीक है, बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ में किया गया है। 1770 से लेकर 1820 तक लगभग 50 वर्षों तक चलने वाला विद्रोह था ये। और जो इसको कई बार फकीर आंदोलन भी कहा जाता है, इसमें हिंदू मुस्लिम दोनों लोगों ने बराबर बढ़ चढ़ के भाग लिया था। इसका जो प्रमुख कारण था कि जो तीर्थ यात्रा और तीर्थ स्थल थे उन सब पर अंग्रेजों द्वारा प्रतिबंध लगा दिया गया था या उनसे कर वसूला जाता था, तो इन सबको लेकर के सन्यासी विद्रोह हुआ था, जिसके नेता चिराग अली भी थे, मूसा शाह भी थे, भवानी पाठक भी थे और देवी चौधरानी भी थी। यहाँ पर कोई ऑप्शन गलत नहीं, सभी ऑप्शन सही है, उपर्युक्त सभी ए बी सी डी सभी लोग संबंधित थे उससे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। निम्न में से किस विद्रोह का संबंध छोटा नागपुर से है? छोटा नागपुर के क्षेत्र में हो विद्रोह हुआ था, मुंडा विद्रोह हुआ था, कोल विद्रोह हुआ था। मैंने भी पहले बताया कि झारखंड में जनजातियाँ बहुत थीं, सबने अपने अपने टाइम पर विद्रोह किए, सबको सबके कारण कमोबेश एक जैसे ही थे। उनके वन में, उनके ज़मीन में और उनके जो रीति रिवाज थे उनमें अंग्रेजों द्वारा दखल दिया जाता था। इससे वो उपद्रव करते थे, गुस्सा हो जाते थे, अंग्रेजों को भगाना चाहते थे। ठीक है, ठीक है। जनजातीय लोगों को आदिवासी नाम किसने दिया? इसको एक लाइन में याद कर लीजिए, ठक्कर बप्पा। ठीक है, जनजाति लोगों को आदिवासी नाम किसने दिया था? ठक्कर बप्पा। चलिए कमेंट करिएगा ठक्कर बप्पा का संबंध कहाँ से था। महात्मा गांधी के विचारों से प्रभावित प्रथम नेता आदिवासी कौन थे? मैंने भी पहले बता दिया था, नगा आंदोलन के प्रवर्तक जदोनांग। किस आदिवासी नेता को जगत पिता या धरती आबा कहा जाता है? धरती आबा या उसका अर्थ होता है जगत पिता, किसको कहा जाता है? ठीक है, धरती आबा या जगत पिता के नाम से जाने जाने वाले आदिवासी नेता हैं बिरसा मुंडा। मुंडा विद्रोह या उलगुलान विद्रोह से संबंधित हैं। मेवाड़, नेक्स्ट क्वेश्चन तीन सौ सत्तावन नंबर, मेवाड़, बांगड़ और पास के क्षेत्रों में भीलों के सामाजिक सुधार हेतु लसोड़िया आंदोलन किसने चलाया था? तो लसोड़िया आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया था? गोविंद गिरी के द्वारा चलाया गया था। ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। अब ये तो हो गया आपका क्वेश्चन। देखिए बिरसा बिरसा मुंडा के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। बिरसा मुंडा जो थे उन्होंने स्वयं को कहा था कि हमारे पास चमत्कारिक शक्ति है, भगवान ने हमको भेजा है आप लोगों के उद्धार के लिए और स्पेशली दिकुओं को भगाने के लिए। दिकू माने होता है दिकू, दिकू, दिकू माने बाहरी लोग, जिसमें अंग्रेज भी शामिल हैं और भारत के भी सवर्ण लोग, अन्य लोग शामिल थे जिनको कहा जाता था, अर्थात नॉन जो ट्राइबल होते थे उनको दिकू कहते थे। वो लोग कहते थे बाहरी लोग हमारे साथ हस्तक्षेप ना करें, हमें भगवान, हम भगवान का रूप हैं, हमको भगवान ने भेजा हुआ है आपकी रक्षा करने के लिए। तो लोग उनके पीछे चलते थे, उनका अनुसरण करते थे। ऐसा माना जाता था कि उनके पास धन और अनाज को बढ़ाने की शक्ति थी, जो भी वो चाहते थे हो जाता था। लोगों को, बीमार लोगों को वो छूकर सही कर सकते थे। अर्थात उनको बताया गया, ऐसा प्रचारित प्रसारित किया गया था कि बहुत ही पावरफुल हैं, इनके पास चमत्कारिक शक्ति है। ठीक है, तो उनको धरती आबा भी कहा जाता था। चलिए बेमेल की पहचान करना है। ये अब जो क्वेश्चन है ये जनजातियों से या किसी विद्रोह से संबंधित नहीं है, सिंपल सा तीन क्वेश्चन है, स्टैटिक है बिल्कुल। बेमेल की पहचान करना है। ये झूम कृषि से संबंधित है और उसका क्षेत्र है, झूम कृषि और उनके क्षेत्र। देखना है कौन सा मैच नहीं कर रहा है। ठीक है, तो पोडू आंध्र प्रदेश सही है, करुआ झारखंड में कहा जाता है झूम कृषि को, ओनम केरल में कहा जाता है, और कुमारी पूर्वी घाट में नहीं कहा जाता है, कुमारी पश्चिमी घाट में कहते हैं, ठीक है, पश्चिमी घाट में कुमारी कहते हैं झूम कृषि को। तो इस प्रकार ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा, जो कि सुमेल नहीं है। कंग्याम, कंग्याम किस पशु की नस्ल है? ठीक है, कंग्याम जो है वो किस पशु की नस्ल है? तो भैंस, बकरी, कंग्याम गाय की एक नस्ल है, ठीक है, कंग्याम गाय की एक नस्ल है। इंटरनेशनल सेंटर फॉर पोटैटो कहाँ स्थित है? तो चलिए इसको आप कमेंट में बता दीजिएगा। काफ़ी स्टैटिक और इजी क्वेश्चन है, नहीं मिलेगा तो गूगल करने से भी आपको मिल जाएगा, इसलिए आप डालेंगे इंटरनेशनल सेंटर फॉर पोटैटो तो ये कहाँ पर है मिल जाएगा आपको। तो I hope कि आपने काफ़ी कुछ जाना होगा और क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे होंगे। चलिए थोड़ा सा एक परिचय करा देते हैं आपको। मैंने दो अनेक्सर लगाया हुआ है आज, ये किसान एवं नागरिक विद्रोह, इनको पढ़ लीजिएगा, जल्दी जल्दी आपको थोड़ा सा बता देते हैं जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट हैं उनके बारे में। बाकी आप इसको वीडियो को धीरे धीरे चला करके आगे देख लीजिएगा। मैं आगे पूरा वीडियो को प्ले कर दे रहा हूँ ताकि आप इसको देख पाएँ और समझ पाएँ। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। कूका विद्रोह 1840 में भगत जवाहरमल और बाबा राम सिंह कूका के नेतृत्व में पंजाब में हुआ, एक इंपॉर्टेंट, ठीक है। उसके बाद गडकरी विद्रोह, बाबाजी अहिरेकर 1844 में मराठाओं के किले के संरक्षक थे ये लोग, अर्थात ये मैंने आपसे कहाँ बताया था, कोल्हापुर में, महाराष्ट्र में हुआ था। चलिए रामोसी विद्रोह, अभी मैंने बताया रामोसी विद्रोह पश्चिमी घाट में हुआ था, चित्तर सिंह इसके प्रमुख लीडर थे। उसके बाद आप आ जाइए रंपा विद्रोह, अल्लूरी सीताराम राजू, चेंचू आदिवासी आंदोलन, नेतृत्व मोतीलाल तेजावत 1920 में हुआ था। ये दोनों आंध्र प्रदेश से हैं। देखिए चेंचू जनजाति, रंपा आदि सब आंध्र प्रदेश से जनजाति हैं। कोया विद्रोह, ये भी आंध्र प्रदेश के क्षेत्र का था, वर्तमान तेलंगाना में है। टोमसा सोरा ने इसका नेतृत्व किया था। खोंड, खोंद जो भी नरबलि प्रथा का विरोध में हुआ तो मैंने बताया। चक्र बिसोई के पाइक विद्रोह, जगतबंधु विद्याधर, और उसके बाद आप जाइए वहाबी आंदोलन, सैयद अहमद बरेलवी पटना, ये अठारह सौ तीस से साठ में हुआ था। सन्यासी विद्रोह, गिरी संप्रदाय, फकीर विद्रोह, ये सब है। ये फकीर विद्रोह और सन्यासी विद्रोह को एक में मिला के देखा जाता है, ठीक है। उसके बाद फराइजी आंदोलन, नेतृत्व इसके दादू मियाँ ने किया था, ये आ गया आपका, ठीक। और उसके बाद कुकी आंदोलन, कूका पंजाब और कुकी मणिपुर, याद रखिएगा। कुकी आंदोलन उन्नीस सौ सत्रह में मणिपुर में हुआ था। नगा विद्रोह मैंने बताया था अभी रानी गैडिनलियो ने, ठीक है। और जदोनांग, यहीं से जदोनांग भी रानी गैडिनलियो के भाई थे। असम में अहोम विद्रोह हुआ था, खासी विद्रोह हुआ था अठारह सौ अट्ठाईस में अहोम, गोमधर कुंवर खासी विद्रोह, राजा तीरथ सिंह, ठीक है। अब कोल विद्रोह, संथाल विद्रोह और खैरवार विद्रोह, ताना भगत आंदोलन, ये सभी इंपॉर्टेंट हैं।
इतने से लेकर कहाँ चला गया, खिसक रहा है ये, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ठीक है। तो इनको याद कर लीजिएगा, ये सारे झारखंड क्षेत्र से संबंधित विद्रोह हैं। कोल विद्रोह बुद्धो भगत, संथाल विद्रोह सिद्धू और कान्हू दो भाई थे। खैरवार विद्रोह और अठारह सौ चौहत्तर में मुंडा विद्रोह, अठारह सौ निन्यानवे में ताना भगत आंदोलन, 1914 में नेतृत्व इसका जतरा मल ने किया था, जतरा भगत भी कहते हैं। तो ये हो गया आपके किसान एवं नागरिक विद्रोह। अब आगे चलते हैं जनजाति विद्रोह, ठीक है। प्रमुख जनजातीय विद्रोह, इनका क्षेत्र क्या है इसको ऐसे देख लीजिए। देखिए चुआर विद्रोह नेतृत्व राजा जगन्नाथ और सत्रह सौ अड़सठ में नानभूम व बीरभूम पश्चिम बंगाल में हुआ था। हो विद्रोह राजा पुरोहित सिंहभूमा छोटा नागपुर के पठार के क्षेत्र में हुआ था। भील विद्रोह सेवाराम और त्र्यंबक इसके लीडर थे अठारह सौ अड़तालीस, अठारह सौ अठारह से अड़तालीस तक खानदेश में। कोली विद्रोह भाऊसरे चिमनाजी जादव और नाना दरबारे, ठीक है, सह्याद्री पहाड़ियों में हुआ था। और खासी विद्रोह राजा तीरथ सिंह, खासी पहाड़ी असम और मेघालय भी बात हो चुकी है उनतीस तीस के आसपास। उसके बाद आ गया कोल विद्रोह बुद्धो भगत व गंगा नारायण छोटा नागपुर के पठार में हुआ था। कोया विद्रोह अल्लूरी सीताराम राजू रंपा क्षेत्र में, इसी को रंपा विद्रोह भी कहते हैं आप। खोंड चक्रबिसोई खोंडमल उड़ीसा, संथाल सिद्धू कानू राजमहल पहाड़ी पश्चिम बंगाल, नायकदा रूप सिंह व जोरिया भगत पंचमहल क्षेत्र में, मुंडा बिरसा मुंडा अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ, एक बार क्वेश्चन पूछा गया कौन सा आंदोलन सन उन्नीस सौ में हुआ था, तो मुंडा विद्रोह हुआ था छोटा नागपुर के क्षेत्र में। भील दौलत सिंह के नेतृत्व में उन्नीस सौ चौदह पंद्रह में बांसवाड़ा दक्षिण राजस्थान में हुआ था, ठीक है। चेंचू हनुमंत और नल्लामलाई पहाड़ी आंध्र प्रदेश में हुआ था। ये जेलियांगरोंग, इसमें भी जेदोनोंग शामिल थे, रानी गडनलियू, ठीक है, मणिपुर में ही हुआ था, नगा आंदोलन से संबंधित है ये। ठीक, इस प्रकार से आज का सेशन समाप्त होता है। I hope कि आपने काफ़ी कुछ जान लिया होगा यहाँ पर। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करिए, और अगर पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं आप तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में दिखने वाला बेल आइकन हिट करें ताकि हमारे द्वारा डाली गई सभी वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें। और इसी प्रकार की अच्छी अच्छी वीडियोस पाने के लिए आप चैनल के प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर आपको कई सारे कुछ मिल जाएंगे। चलिए, thank you, thank you for watching.